हलो गाइस, वेलकम टू पूरी पड़ाई, तो हम स्टार्ट करने वाले हैं CSS बॉर्डर, जिसमें हम देखेंगे बॉर्डर स्टाइल, अगर किसी भी HTML एलिमेट में आपको बॉर्डर लगाना है, तो हम बॉर्डर स्टाइल का यूज़ कर सकते हैं, अब बॉर्डर स्टाइल specify what kind of border to be display, तो किस तरह का आपको display चाहिए, किस तरह का border चाहिए, उसके लिए हम border style की property यूज़ कर सकते हैं, किस तरह यूज़ करेंगे, हम लिकिंगे border slash style colon dotted, तो हम dotted कर सकते हैं, solid कर सकते हैं, और हमारे पास काफी सारे examples हैं, क्या कि हम use कर सकते हैं, dotted इसके लिए अपने नोटपेट के खोलेंगे इसके बाद हम स्टाइल डालेंगे जो की CSS लिखने के सबसे पहले हम स्टाइल डालते हैं इसको स्टार्ट करने के लिए इसको स्टार्ट करने के लिए इसके बाद अगर हमें पैरग्राफ में चेंज करना है पैरग्राफ में बोर्डर लगाना है तो हम पी लिखेंगे इसके बाद हम लिखेंगे बॉर्डर और इसके बाद लिखेंगे border style border style में आपको अगर dot it लगाना है dot it लगा दिया है इसके बाद हम इसे save करेंगे इसे हमें save कर रहे हैं cssborderstyle.html आप किसी भी नाम से इसे save कर सकते हैं यहाँ पर मैं इसे cssborderstyle.html से नाम के save कर रहा हूं dot stml मैंने इसलिए लगाया ताकि यह file stml में convert हो जाए save करेंगे इसे save करने के बाद इसे open करेंगे इसे हम open किसी भी browser में कर सकते हैं यहाँ पर मैं google chrome में इसे open कर रहा हूं यहाँ पर आप सामने देख सकते हैं कि जो हमारा paragraph ता वो dotted में आपका आ चुका है dotted border बन चुका है आपर तो इस तरह से आप इसे use कर सकते हैं यहाँ पर तो हमारा dotted आया है dotted की जगे हम solid भी कर सकते हैं और से हम save करेंगे save करने के बाद इसे reload करेंगे इसे हमने save करा है solid लिखा है और यह हमने save करा है save करने के बाद इसे reload करेंगे तो यह देखिए आपका यह जो है solid में change हो गया है तो इस तरह से आप solid में change कर सकते हैं now next यह तो हमारा हो गया dotted और हम क्या कर सकते हैं border style को हम अलग-अलग तरह से लिख सकते हैं the border style property can have from one to four values आप top border जो है उसको change कर सकते हैं right border को change कर सकते हैं border border को change कर सकते हैं left वाले border को change कर सकते हैं किस तरह से आपका सबसे पहले आएगा top फिर right फिर bottom फिर left तो हम different fin करके दिखते हैं पहले में dotted करेंगे फिर dash it करेंगे फिर solid फिर double इसमें हम use कर देखते हैं पहले हम solid कर लेते हैं फिर dotted कर देते हैं फिर dash it कर देते हैं उसके बाद double और इसे हम save करेंगे save करने के बाद इसे open करेंगे ब्राउजर में और इसे reload करेंगे तो आप यह देख रहे हैं कि जो सबसे उपर वाला है जो हमारा top वाला है मैं आपको coding के साथ दिखा देता हूँ इस चीज़े कैसे हो रही है यहाँ पर आप सबसे top वाला दे जो देख रहे हैं वो हमारा solid हो गया है second वाला जो right वाला है right वाला जो है वो dotted हो गया है इसके बाद dashed हो गया है और इसके बाद double आपका आप यहाँ पर देख सकते हैं कि left hand side में यह आपका double हो गया है तो इस तरह से आप properties use कर सकते हैं border आपको different friend borders बनाने है तो आप इस तरह से border style का use कर सकते हैं so I hope आपको border style समझ में आया होगा so thank you guys meet me on the next video तब तक के लिए good bye your feedback is valuable for all so please comment, like and share with your friends thank you